सुबह सुबह छात्रों को एक और खुशखबरी मिल गया है। बोर्ड ने इस घोषणा को करके सभी छात्रों का दिल खुश कर दिया है। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं, जो भी छात्र छात्राएं इंटर की परीक्षा पास हुए हैं तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि बेहतर अंक से इंटर उत्तीर्ण विद्यार्थियों को पाँच वर्ष तक मिलेगा दस दस हज़ार रुपये। तो ये बहुत बड़ी घोषणा है बोर्ड की तरफ से कि पाँच वर्षों तक जो है कि दस दस हज़ार की स्कॉलरशिप राशि दी जाएगी। तो किन किन छात्रों को दी जाएगी, क्या सब है, मार्क का कितना मार्क होना चाहिए, तो तमाम चीज़ों को जो है कि हम आप लोगों को बताने वाले हैं और कहां पर आवेदन करना है आप लोगों को वह भी चीज़ जो है कि हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर आप तो सबसे पहले जानिए कि इस योजना के लाभ के लिए आप आवेदन कैसे करेंगे। तो इसके लिए आपको एनएसपी लिख के सर्च कर देना है वेबसाइट में, गूगल में। जैसे ही सर्च करेंगे पेज ऐसे ओपन होगा। यहाँ पर ये देखिए खुल चुका है, इनको टच कीजिए, पेज ऐसे ओपन हो जाएगा। होने के बाद यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, इनको टच कीजिए। टच करने के पश्चात जो है कि पेज ऐसे ओपन होगा। स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आइए, इन तीनों बॉक्स को जो है कि टिक कर देना है। आप जो है कि गाइडलाइंस को पढ़ सकते हैं। उसके पश्चात देखिए यहाँ पहले से लाभ ले रहे हैं तो अप्लाई फॉर रिन्यूअल करना है, रिन्यूअल करना है। अगर जो है कि फर्स्ट बार अप्लाई कर रहे हैं तो जो है कि यहाँ पर लॉग इन टू अप्लाई कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर जो है कि फॉर्म खुल के आ गया है। यहाँ पर जो है कि आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, जो जानकारी यहाँ पर मांगी जा रही है। सेलेक्ट करने के पश्चात जो है कि ये कैप्चा फिल करके रजिस्टर कर देंगे। तो जो प्रोसेस है करते जाएंगे। इस प्रकार से जो है कि आप अपना आवेदन लाभ के लिए जो है कि कट ऑफ मार्क भी जारी हो गया है, कितने मार्क लाने वाले छात्रों को जो है कि इस योजना का लाभ दिया जाएगा, तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि विज्ञान, कला और कॉमर्स तीनों जो है कि यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर क्लियरली देखिए जो भी साइंस में तीन सौ इक्यानवे या इससे ऊपर मार्क लाए हैं उनको जो है कि इस योजना का जो है कि लाभ दिया जाएगा। वहीं आर्ट्स में जो तीन सौ उनचालीस मार्क या इससे ऊपर लाए हैं उनको यह लाभ दिया जाएगा। वहीं कॉमर्स में तीन सौ तिरासी या इससे ऊपर मार्क लाए हैं उनको यह लाभ दिया जाएगा। ये जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंट के लिए था। अब ओबीसी का जो है कि कट ऑफ मार्क क्या है यह भी जान लीजिए। तो ओबीसी में जो भी छात्र छात्राएं जो है कि छात्र चार सौ पंद्रह मार्क लाए हैं उनको जो है कि इस योजना का लाभ दिया जाएगा। वहीं आर्ट्स में आर्ट्स ओबीसी तीन सौ तिरासी मार्क या इससे ऊपर मार्क लाए हैं तो इस योजना के लिए जो है कि आप आवेदन कर सकते हैं। उसके पश्चात कॉमर्स में देखिए जो चार सौ आठ मार्क या इससे ऊपर मार्क लाए हैं वे इस योजना के लिए जो है कि अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एससी के लिए तो जो भी एससी के छात्र हैं तीन सौ नवासी मार्क या इससे ऊपर लाए हैं तो ये इस योजना का लाभ ले सकते हैं। उसके बाद कला ये साइंस के लिए हो गया था। वहीं आर्ट्स में अगर आप तीन सौ छियासठ मार्क या इससे ऊपर मार्क लाए हैं तो इस योजना का लाभ ले सकते हैं। कॉमर्स में तीन सौ पैंसठ मार्क या इससे ऊपर मार्क लाए हैं तो इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब एसटी वाले देखिए, अगर आप साइंस में तीन सौ बासठ मार्क लाए हैं तो इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आर्ट्स में अगर तीन सौ तिरसठ मार्क लाए हैं तो आप या इससे ऊपर मार्क लाए हैं तो आप योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। और कॉमर्स में 324 या इससे अधिक मार्क लाने वाले छात्र आवेदन कर सकते हैं। अब देखिए छात्राएं के लिए क्या है यहाँ पर, तो अगर आप छात्राएं हैं आर्ट्स यहाँ पर साइंस में तीन सौ बहत्तर मार्क या इससे अधिक मार्क लाए हैं तो इसके लिए आवेदन आप कर सकते हैं। वहीं आर्ट्स में देखिए तीन सौ उनहत्तर या इससे अधिक मार्क लाने वाले इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं कॉमर्स में तीन सौ पंचानवे मार्क या इससे अधिक मार्क लाने वाले आवेदन कर सकते हैं। अब ओबीसी में हम चलते हैं तो ओबीसी में जो भी छात्राएं तीन सौ अंठानवे साइंस में या इससे अधिक मार्क लाए हैं तो इस योजना के लिए जो है कि आवेदन कर सकते हैं। वहीं आर्ट्स में तीन सौ चौरानवे या इससे अधिक मार्क लाए हैं तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं देखिए कॉमर्स में चार सौ अठारह या इससे अधिक मार्क लाए हैं तो इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं देखिए एससी में जो भी साइंस में तीन सौ सत्तावन मार्क या इससे अधिक लाए हैं आवेदन कर सकते हैं। वहीं कॉमर्स, ये साइंस हो गया, ये आर्ट्स हो गया, तो जो भी जो है कि तीन सौ छियासठ या इससे अधिक मार्क लाए हैं आवेदन करेंगे। कॉमर्स में साढ़े तीन सौ से साढ़े तीन सौ या साढ़े तीन सौ से अधिक मार्क लाने वाले आवेदन करेंगे। एसटी के लिए देखिए, एसटी कैटेगरी के लिए तो साइंस में अगर तीन सौ इकतीस मार्क लाए हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। वहीं आर्ट्स में तीन सौ उनासी मार्क लाए हैं तो आवेदन कर सकते हैं। वहीं कॉमर्स में तीन सौ बीस या इससे अधिक मार्क लाए हैं तो आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर यह भी है कि प्रत्येक साल जो है कि आपको रिन्यूअल कराना पड़ेगा, नवीनीकरण कराना पड़ेगा। यानी एक बार आवेदन कर दिए तो ऐसा नहीं कि पाँच साल तक मिलते रहेगा। इसके लिए जो है कि प्रत्येक साल जो है कि आपको फिर से आवेदन करना होगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि स्कॉलरशिप की राशि का भुगतान केंद्र सरकार की डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम के तहत किया जाएगा। यह scholarship central sector scheme of scholarship for college and university student योजना के तहत दी जाएगी। अब देखिए इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको जो है कि ग्रेजुएशन में जो है कि एडमिशन जो है कि करवाना पड़ेगा, तभी जो है कि इस योजना का लाभ आप लोगों को मिलेगा। छात्रवृत्ति के लिए क्या सब है आवश्यक शर्त? पड़े कि अभिभावक की वार्षिक आय जो है कि आठ लाख से अधिक नहीं होना चाहिए। आवेदक को किसी प्रकार की छात्रवृत्ति किसी अन्य स्रोत से प्राप्त नहीं कर रहा हो, यानी आपको कहीं और से छात्रवृत्ति मिल रहा है किसी योजना के तहत, तब आपको जो है कि इस लाभ से वंचित होना पड़ेगा।
प्रथम, द्वितीय और तृतीय नवीकरण के लिए आवेदक को स्नातक स्तरीय वार्षिक परीक्षा में प्राप्त अंक कम से कम 50 प्रतिशत जो है कि अंक लाना होगा। यानी पार्ट वन में आप जब पास कर जाएंगे उसमें 50 परसेंट मार्क आ गया तो आपको जो है कि पार्ट टू के लिए भी जो है कि राशि मिलेगी। तो कम से कम पार्ट वन में 50 प्रतिशत यानी 50 परसेंट मार्क होनी चाहिए, तभी जो है कि आप जो है कि नवीनीकरण के लिए पार्ट टू में आवेदन कर सकते हैं। फिर पार्ट थर्ड में जाएंगे तो फिर जो है कि आप लोगों को आवेदन करना होगा। उसके बाद पीजी में एडमिशन लेंगे, पीजी पार्ट वन पार्ट टू में। तो इस प्रकार से जो है कि आपको जो है कि योजना का लाभ दिया जाएगा। अब कह रहा है कि आवेदक संस्थान में उपस्थिति कम से कम पचहत्तर परसेंट उपस्थिति होनी चाहिए। तो यानी आपका जो है कि हाजिरी कम से कम कॉलेज में जो है कि पचहत्तर परसेंट जो है कि होगा, तभी इस जो है कि योजना का लाभ आप लोगों को दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपने देख ही लिया है कि ये बहुत बड़ी खुशखबरी है सभी छात्र छात्राओं के लिए जो भी जो है कि पास हुए हैं। इस।